Hello friends, welcome back to our channel Andhra cook. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Spicy Potato Fry की रेसिपी। इसके लिए इंग्रेडिएंट्स हैं उबाले हुए आलू, नमक, लाल मिर्च पाउडर, करी पत्ता, हरी मिर्च, ज़ीरा राया, सब्जी मसाला और हल्दी। अब मैं बताऊंगी उबले हुए आलू का प्रोसेस। आलू को हमें एक टेन मिनट्स के लिए पानी में रख देना है। टेन मिनट्स के लिए रखने के बाद अब हम इसमें डालेंगे नमक और अच्छे से वॉश कर लेंगे। अच्छे से वॉश कर लेने के बाद अब हम एक कढ़ाई लेंगे। फ्लेम को हाई पे रख के थोड़ा उसमें पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद अब हम आलू डालेंगे। आलू को अच्छे से उबाल लेना है ताकि वो अंदर से कच्चे ना रहें, इसलिए हम आलू को उबाल रहे हैं। ये अच्छे से पक रहे हैं आलू। आलू को उबाल लेने के बाद अब हम लेंगे एक पैन, हाई फ्लेम पे रखेंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे ज़ीरा राया और करी पत्ता, हरी मिर्च। अच्छे से सॉटेड करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे उबले हुए आलू। आलू को हमें ब्राउन होने तक फ्राई करना है। देखिए आलू अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं। अच्छे से फ्राई होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे नमक। स्वाद अनुसार नमक डाल रहे हैं। लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी हल्दी डालेंगे, सब्जी मसाला डालेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से फाइव मिनट्स के लिए ऐसे ही मिक्स करना है हमें, ताकि वो अच्छे से फ्राई हो और मसाले अच्छे से मिक्स हो। देखिए ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम सर्विंग के लिए एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए ये अंदर से भी अच्छे से पक चुके हैं और बहुत ही टेस्टी है। ज़रूर ट्राई करके देखिए। Thanks for watching our video. Do subscribe to our channel Andhra cook.